हाई वेलकम टू माइच चैनल इस बड़ी में समझेंगे कांसेप्ट आफ मल्टिप्लिकेशन आफ एलजेब्रिक एक्सपरिशन्स तो ध्यान देजएगा केवल आपको दो ही रूल जाना है यदि मल्टिप्लाई करना है दो एलजेब्रिक एक्सपरिशन्स को तो और वो दो रूल क्या है उनको समझने के लिए थोड़ा सा समय देंगे आप समझ जाएगे पुरू तरह से तो पूरा अंतर देखेगा केवल दो मिल्ट में आप समझ जाएगे कि कैसे मल्टिप्लाई करेंगे दो एलजेब्रिव एक्सपरिशन्स को प्लस में तो जो रिजल्ट आएगा जो साइन का जो रिजल्ट आएगा मतलब जो साइन होगा वो प्लस ही होता है means positive the product of two factors with like science is positive means negative भी रहेगा यदी negative multiplied by negative is also positive ठीक है and the product of two factors यदि दो फेक्र आएएसे लेते हैं with unlike science उनके science कहा है unlike है मतलब कि same नहीं है तब उन दोनके जो product आएगा वो negative आएगा उसका जो sign होगा वो negative आएगा जो product का means काने का मतलब ही है कि पहले यदी प्लस हो उसको multiply करेंगे यदि हम minus से तो जो देखे, दुनों unlike हो गए यहाँ पर negative आएगा यदि पहला negative है और दूसरा positive है तब भी आपका negative result आएगा तो कहने का मतलब कि यह कैसे apply होता है कहाँ पर, देखिए मैं यहाँ पर simple example आपको बता रहा हूँ यदि x में multiply करते हैं आप x से, तो यहाँ पर x का sign क्या है, positive है तो यह एक factor है, ठीक है, यह भी एक factor है यह दुनों factor का sign है वो like है, same है जो दुनों का same रहेगा it means, जो result आएगा वो भी plus में आएगा, कहने का मतलब यह है और दुनों का multiply करेंगे, तो multiply कैसे करते हैं वो rule 2 है, मतलब कि जो multiply करने के लिए same variables होने चाहिए और उनका base बराबर होना चाहिए बस powers को हम add कर देते हैं using one rule और उन दूसरा rule क्या है, समझे द्यान से देखे, दूसरा rule है आपका while multiplying variables, we use the following exponent rule, यह exponent rule है जो हमेशा यूज होता है किसी भी दो algebraic expressions को जो आप multiply करते हैं तो, क्योंकि उसमें variables ज़रूर आते हैं, variables यह the same होंगे तो उनका base दोनों बराबर हो जाएगा और base बराबर होगा, तो powers को add कर देना होगा that's it यह powers को add कर देते हैं then you will get the answer जैसे कि previous example में हमने गया गया था तो x into x करेंगे तो क्यों powers को add कर देजिए, मिन्स यहाँ x रखिए और यहाँ पे 1 power है, यहाँ पे 1 power है तो 1 plus 1, मिन्स आपको मिल जाएगा x to the power 2 मतलब x into x is equal to x square लेकिन यहीं पर हम कर दे minus x multiplied by minus x यहीं दोनों का sign यहाँ पे आएगा plus x to the power 1 plus 1 ठीक है, power square को add कर देंगे अब तो यहाँ पे मिल लाएगा plus x square क्योंकि दोनों का sign क्या है same है तो plus आएगा इसका result यदि एक का positive है जैसे कि x है into minus x तो result क्या होगा देकि यहाँ plus है या minus है तो minus result आएगा और x into x करने पर तो जैसे करना होता है क्यों पावर्स को add कर देजे तो 1 plus 1 means आजाएगा minus x square और यदि माल जो पहला minus है और दूसरा positive है ठीक है तो multiply करने पर देखिए तब भी negative आएगा क्योंकि दोनों के signs unlike है आप जानते है variable same है तो आप multiply करके ऊपर पावर जो है add कर सकते है यदि same महीं रहेंगे तो क्या करेंगे that's it यह आपका question हो सकता है यदि variable same नहीं है then क्या करेंगे तो माल जो कि आपके पास है 2xy multiply कर सकते है 4z माल जो कि 4z से multiply कर रहे हैं तो पहले number यह constants को multiply कर लेंगे 4 to the 8 मतलब यहाँ पर एक बाद धानक नहीं है यदि constants राएंगे तो उनको एक साथ multiply करेंगे 2 into 4 और variables को एक साथ रखेंगे तो variable कोई भी यहाँ पर common नहीं है same नहीं है therefore हम कुछ नहीं करते हैं यहाँ पर इनको बस एक साथ arrange करके लिख देते हैं means हम कर देंगे यहाँ पर ऐस तरीके से x y z that's it that is your answer means यहाँ पर मतलाए कर देंगे 4 to the 8 यह 8 हो जाएगा और यह जाएगा x y z यह आपका answer हो गया means आपको यहाँ पर जो factors दिखते हैं यहाँ पर जो variables दिखते हैं यह इस स्यम नहीं है तो बस आपको एक साथ उनको रख देना है that's it okay जैसे for example बहुत सारे examples लेता हूँ मैं so minus y में यह दिए आप multiply करते हैं x y से ठीक है पहले आपको दिखना होगा कि दोनों के signs क्या है इस factor का sign है negative इस factor पॉजिटिव मिस दोनों के unlike signs है therefore इनका जो product आएगा वो negative आएगा उसके बाद हम इसके variables को एक साथ रखते हैं x आप ऐसे रख दीजिए क्योंकि x का factor आप है नहीं और y y same variables हैं तो इनको हम power add कर देंगे means y to the power 1 plus 1 ठीक है means मिल जाएगा minus x y square this is your answer तो concept मतलब यही है simply ऐसे ही करके आपको solve कर लेना है तो चाहें कितना भी बड़ा सा बड़ा कोई भी multiplication आए आपको basic ये concept लगाना ही है हमेशा हर जगर दो factors को multiply करने को जरूद रहेगा जैसे माल लिजिए मैं आपको एक example और बताता हूँ x into थोड़ा complex बताता हूँ x into माल जैसे दिया हुआ x square plus x y plus 3 ठीक है यहां मुड़िपलाई करना है तो यहां भी आपको ये basic concept use करना ही है मतलब दो factors को मुड़िपलाई करना ही है बस आपको bracket के अंदर इसको distribute कर देना है इस x को यह करना पड़ेगा यहां पर x multiply करेंगे तो अब करना पड़ेगा इस तरह किसे x into x square plus x into x y plus x into 3 ठीक है यहां पर देखे यहां पर दोनों का variables दोनों जो variables हैं सेम है तो इसके powers को add कर देंगे यूज होंगे finally तो x into x x y करेंगे तो यहां पर देखे 1 power है यहां भी 1 power है दोनों पर देखे एक सिसकार y हो जाएगा y को y का variable सेम को है नहीं y को additives उसके सार्थ रख देंगे बस plus यहां पर कर देखे 3x ठीक है तो this is your product of these two factors तो इसको बोलते है product इसको बोलते है multiplicand दोनों का नाम जो होता है मतलब जिसको multiply कर रहे होते है उसको बोलते है multiplicands तो यह भी multiplicand है और यह जो आता है इसको बोलते है product ठीक है product this is your product मतलब जो product बन चुका है machine के अंदर जाने की बादा यह दूनों आपके एक तरह से पोल सकते हैं और यह प्रेड़क्ट है के मेस्टी के पॉइंट अभीव से तो आप समझे हो कि हमें कैसे सॉल्व करना होता है तो ऐसे मैं और भी वीडियोज बनाऊंगा आप जगा-जगा बहुत सारे एक्सेज में आप देख सकते हैं इस समय भी यह कोई भी डाउट है आपको तो कमेंट बाक्स में लिए सकते हैं और यह आपको अच्छा लगा यह वीडियो तो आप लाइक कर दीजिए आप दोसे के सेर कर सकते हैं थैंक यह सो मुझ पर वाचिंग बाइ